राजधानी की क्राइम ब्रांच ने चरस की डिलीवरी देने के लिए कोच फैक्ट्री के पास जंगल में छिपे बैठे दो लोगों को गिरफ्तार किया है। उनके कब्जे से पुलिस ने छत्तीस दशमलव एक आठ किलोग्राम चरस बरामद की है। इसकी कीमत लगभग 12 करोड़ 50 लाख रुपए बताई जा रही है। देखिए यह खास रिपोर्ट। मध्य प्रदेश में संभवतः पहली बार पुलिस ने चरस की इतनी बड़ी खेप पकड़ी है। गिरफ्तार दोनों तस्कर बिहार के रहने वाले हैं। पूछताछ में उन्होंने पुलिस को बताया कि नेपाली तस्कर चरस बिहार तक पहुंचाते हैं। बिहार के लोगों से सस्ते दाम में चरस खरीदकर वह भोपाल में दूसरे तस्करों को बेचते हैं। इसके पहले भी वह बड़े पैमाने पर यहां चरस बेच चुके हैं।
इनके सीधे संपर्क हैं पूरे क्षेत्र से और जहां पर प्रथम दृष्टया जानकारी आई है कि नेपाल से, क्योंकि पूर्व में भी एक जो गिरोह पकड़ा गया था, पिछले वर्ष एक बड़ा गिरोह पकड़ा गया था जो क्राइम ब्रांच नहीं पकड़ा था, वो भी करोड़ों का था, उसकी भी नेपाल के कुछ जगहों से संपर्क में आने की सूचना थी कि खासतौर पर वहाँ से सप्लाई करते थे। तो पुलिस इस बात पर भी इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि क्या पहले वाले गिरोह से जिसमें आरोपी पकड़े गए थे और जेल में हैं, उनमें और इन आरोपियों में क्या कोई संबंध है, पुलिस इस बिंदु पर भी जांच करेगी।
कुल मिलाकर देखा जाए तो राजधानी की क्राइम ब्रांच ने चरस की डिलीवरी देने के लिए कोच फैक्ट्री के पास जंगल में छिपे बैठे दो लोगों को गिरफ्तार किया है। उनके कब्जे से पुलिस ने छत्तीस दशमलव एक आठ किलोग्राम चरस बरामद किया है। इसकी कीमत लगभग 12 करोड़ 50 लाख रुपए बताई जा रही है। Bureau report, MP news, Bhopal.